नमस्कार। Uday India के डिजिटल बुलेटिन में आपका स्वागत है। मैं हूँ सुनीता मित्तल। चलिए हम बढ़ते हैं आज की अहम खबरों की तरफ। आज की अहम खबरों में सबसे पहले खबर है दिल्ली से। मनीष सिसोदिया खुद पर लगे आबकारी घोटालों से ध्यान हटाने के लिए जबरदस्त ड्रामेबाजी पर उतर आए हैं। मनीष ने अब कहा है कि भाजपा ने उनको अपनी तरफ से ऑफर दिया है कि वे आम आदमी पार्टी को तोड़ दें और उनके उसके पहले शनिवार को मनीष सिसोदिया ने अगले दो दिनों में अपनी गिरफ्तारी की अफवाह फैलाकर सहानुभूति जुटाने की कोशिश भी की थी। सिसोदिया ने ट्वीट करके आरोप लगाया कि मेरे पास भाजपा का संदेश आया है कि आप तोड़कर भाजपा में आ जाओ, सारे सीबीआई ईडी के केस बंद करवा देंगे। मेरा भाजपा को जवाब ये है, उन्होंने ये बताया कि महाराणा प्रताप का वंशज हूँ, राजपूत हूँ, सर कटा लूँगा, लेकिन भ्रष्टाचारियों और षड्यंत्रकारियों के सामने झुकूँगा नहीं। मेरे खिलाफ जो सारे केस झूठे हैं, जो करना है कर लो। मनीष सिसोदिया ने इससे पहले शनिवार यानी 20 अगस्त को भी भविष्यवाणी की थी कि अगले दो दिनों में उनकी गिरफ्तारी हो जाएगी। हालाँकि अभी तक ऐसा हुआ नहीं है। मनीष सिसोदिया जी जानते हैं कि उनकी गिरफ्तारी होनी तय है, क्योंकि दिल्ली की नई आबकारी नीति में घोटाला किया गया था, जिस दौरान यह विभाग उनके हाथ में था। लेकिन गिरफ्तारी से पहले मनीष सिसोदिया जी पूरा ड्रामा तैयार करके खुद को शहीद साबित करने की कोशिश में जुटे हुए हैं। मनीष सिसोदिया बार बार शिक्षा मंत्री के तौर पर अपने कामों का हवाला दे रहे हैं, लेकिन शिक्षा विभाग और आबकारी नीति, आबकारी विभाग दो अलग-अलग मामले हैं। मनीष उन दोनों को एक साथ जोड़ रहे हैं, जबकि उन पर आबकारी विभाग का काम संभालने के दौरान भ्रष्टाचार के आरोप लगे, न कि शिक्षा मंत्री के तौर पर। सिसोदिया ने कहा है कि दिल्ली सरकार की नई आबकारी नीति बिल्कुल सही थी। अगर ये बात सही है और ये बता रहे हैं कि अपनी सरकार की नीति को सही मानते हैं, तो उन्हीं की सरकार ने नई आबकारी नीति को वापस क्यों लिया? अब खबर दूसरी तरफ, भारत में अनाज की कोई कमी नहीं है। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अनाज अन्न योजना के तहत गरीबों को मुफ्त अनाज दिया जाता रहेगा। सरकार ने इस बारे में जानकारी दी है। सरकार ने ऐलान किया है कि गरीबों को मुफ्त राशन स्कीम की समय सीमा बढ़ा दी जाएगी। यह योजना अगले महीने यानी सितंबर 2022 में खत्म हो रही थी, लेकिन जानकारी मिल रही है कि प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना अगले तीन से छह महीने तक जारी रहेगी। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना की शुरुआत अप्रैल 2020 में हुई थी। तब कोरोना महामारी की वजह से लगाए गए लॉकडाउन में गरीब लोगों को भुखमरी से बचाने के लिए इसे शुरू किया गया था। तब से अब तक इस स्कीम को छह बार बढ़ाया जा चुका है। मार्च 2022 में छठी बार इस योजना का विस्तार किया गया, लेकिन ये छठा विस्तार भी सितंबर 2022 में खत्म होने जा रहा है। पूरी दुनिया में खाद्यान्न की कीमतें बढ़ती जा रही हैं। रूस यूक्रेन के युद्ध की वजह से महँगाई आसमान छू रही है।
अफ्रीका, श्रीलंका, पाकिस्तान जैसे देशों में गरीबों को अन्न तक नहीं मिल रहा है। इसके अलावा पूरी दुनिया पर मंदी छाने की भी आशंका है, जिसे देखते हुए भारत सरकार गरीबों को महँगे अनाज से मुक्ति दिलाने के लिए प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना की समय सीमा बढ़ाना चाहती है। केंद्र सरकार का यह फैसला देश के करोड़ों गरीबों के लिए राहत की खबर है। अब खबर दिल्ली की तरफ से है। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली की सड़कें आज अस्त व्यस्त हैं। किसान संगठनों ने आज दिल्ली के जंतर मंतर पर महापंचायत का ऐलान किया है, लेकिन दिल्ली पुलिस ने इस महापंचायत की अनुमति नहीं दी है, जिसे देखते हुए दिल्ली की सीमाओं यानी गाजीपुर, सिंघू और टिकरी बॉर्डर पर पुलिस की भारी तैनाती की गई है। विरोध प्रदर्शन के लिए किसानों को दिल्ली पहुँचने से रोकने के लिए पुलिस ने बड़ी संख्या में उनको हिरासत में भी ले लिया है। गाजीपुर बॉर्डर पर किसानों को हिरासत में लेने के बाद बसों में उनको सवार करके थाना ले जाया गया है। पुलिस ने दिल्ली की सीमाओं और जंतर मंतर पर बैरिकेडिंग भी की है। दिल्ली में धारा 144 लगा दी गई है। दिल्ली पुलिस ने किसानों के विरोध प्रदर्शन को इजाजत नहीं दी है। जंतर मंतर पर पुलिस ने दो लेयर की बैरिकेडिंग की है। इसके साथ ही वाटर कैनन भी लगाया गया है। किसानों को रोकने के लिए पुलिस द्वारा की गई बैरिकेडिंग का असर या, या, यातायात व्यवस्था पर भी पड़ रहा है। नोएडा दिल्ली चिल्ली चिल्ला सीमा पर गाड़ियों की आवाजाही धीमी हो गई है। गाजीपुर सीमा के पास ट्रैफिक जाम हो गया है। अब खबर केंद्र की तरफ से। केंद्रीय जाँच एजेंसी सीबीआई दिल्ली सरकार द्वारा 1000 लो फ्लोर बसों की खरीद में भ्रष्टाचार के आरोपों की जाँच करेगी। इस मामले में केंद्रीय गृह मंत्रालय के संदर्भ पर जाँच के लिए प्राथमिकी दर्ज की गई है, लेकिन दिल्ली सरकार ने बस खरीद में भ्रष्टाचार के आरोपों का खंडन किया था और भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व वाली केंद्र सरकार पर सीबीआई का इस्तेमाल करके उसे परेशान करने का आरोप लगाया है। दिल्ली परिवहन निगम यानी डीटीसी द्वारा बसों के वार्षिक रखरखाव अनुबंध यानी एएमसी में भ्रष्टाचार का मामला इस साल मार्च में दिल्ली विधानसभा विधानसभा में भी उठाया गया था, जिसके बाद जून में पूर्व उपराज्यपाल अनिल बैजल द्वारा गठित तीन सदस्य समिति ने इस मामले में जाँच की थी, जिसके बाद समिति ने एएमसी के कॉन्ट्रैक्ट में खामियां भी पाई थी और इसे खत्म करने की सिफारिश भी की थी। उपराज्यपाल ने मामले को विचार करने के लिए गृह मंत्रालय के पास भेजा था, जिसके बाद जाँच भी शुरू की गई। उत्तर प्रदेश में अमेरिका की तर्ज पर एजुकेशन टाउनशिप विकसित किया जाएगा। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने पाँच एजुकेशन टाउनशिप स्थापित करने के लिए वर्क प्लान तैयार करने का दिशा निर्देश जारी किया है। इस टाउनशिप में छात्रों को एक ही जगह पर सभी तरह की एजुकेशन और विभिन्न तरह की स्किल की ट्रेनिंग मिलेगी। इस टाउनशिप का फोकस हाई ग्रेड एजुकेशन पर रहेगा। इस योजना का उद्देश्य यह है कि इस टाउनशिप में केवल भारत ही नहीं बल्कि अफ्रीका, लैटिन अमरीकी और मध्य एशियाई देशों के छात्रों को भी शिक्षा दी जाए। इस एजुकेशन टाउनशिप में प्राइवेट सेक्टर की भूमिका महत्वपूर्ण होगी। इसमें देश और दुनिया के प्रतिष्ठित सरकारी और प्राइवेट यूनिवर्सिटीज अपना कैंपस खोल पाएँगी। साथ ही एक ही जगह पर अटल आवासीय विद्यालय जैसे प्राइमरी और सेकेंडरी स्कूल भी होंगे। वहीं अंडर एजुकेशन, अंडर सॉरी माफ कीजिएगा, अंडर ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन की पढ़ाई के लिए यूनिवर्सिटीज और कॉलेज की भी स्थापना की जाएगी। अब खबर है झारखंड की तरफ से। झारखंड में राजनीतिक हलचल काफी तेज हो गई है। आशंकाओं और अटकलों का दौर चल रहा है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के खिलाफ खनन लीज केस में चुनाव आयोग के फैसले का इंतजार किया जा रहा है। इस बीच भाजपा सांसद निशिकांत दुबे के एक ट्वीट ने अटकलों को और भी तेज कर दिया है। उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा है कि जोहार, जय श्री राम, आखिर झारखंड में हो गया काम। इस एक लाइन के ट्वीट के बाद लोग तरह तरह के सवाल कर रहे हैं और अनुमान लगा रहे हैं कि दुबे ने यह ट्वीट ऐसे समय पर किया है जब किसी भी दिन चुनाव आयोग का फैसला आ सकता है। पत्थर खनन आवंटन मामले में सोरेन को अयोग्य घोषित करने की मांग की गई है। यदि चुनाव आयोग का फैसला सोरेन के पक्ष में नहीं आता है तो उन्हें कुर्सी छोड़नी पड़ेगी। केंद्र सरकार ने दिल्ली समेत 23 एम्स का नाम स्थानीय नायकों, स्वतंत्रता सेनानियों, क्षेत्र की ऐतिहासिक घटनाओं अथवा स्मारकों के नाम पर रखने का प्रस्ताव दिया है। जानकारी मिल रही है कि केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा इस बारे में सुझाव मांगे जाने के बाद अधिकतर अखिल भारतीय आयुर्वेदिक संस्थान नामों संस्थान ने नामों की सूची उन्हें सौंप दी है। अभी तक एम्स अपने सामान्य नाम से जाने जाते हैं और केवल उनके विशिष्ट स्थान से ही उन्हें पहचाना जाता है। मोदी सरकार के शासनकाल के दौरान 2015 और 2022 के बीच स्थापित 16 एम्स में से 10 संस्थानों में एमबीबीएस और ओपीडी की सेवाएँ शुरू की गई हैं, जबकि अन्य दो में से केवल एमबीबीएस कक्षाएँ ही शुरू की गई हैं। शेष चार स्थान संस्थान अभी बनाए जा रहे हैं। अब खबर है आतंकवाद की तरफ से। रूस में एक आतंकवादी पकड़ा गया है जो कि भारत के नेताओं पर हमला करने की योजना बना रहा था। वह आतंकी संगठन इस्लामिक स्टेट से जुड़ा सुसाइडल बॉम्बर है और रूसी संघीय सुरक्षा सर्विसेज अधिकारियों ने बताया कि हमलावर कई भारतीय नेताओं को निशाना बनाने की फिराक में था। हिरासत में लिया गया आतंकी मध्य एशियाई क्षेत्र का रहने वाला है। आईएस अपनी विचारधारा को फैलाने के लिए विभिन्न इंटरनेट आधारित सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल कर रहा था। इसे लेकर संबंधित एजेंसियों की ओर से साइबर स्पेस पर कड़ी नजर रखी जा रही है। साथ ही कानून के आधार पर दोषियों के खिलाफ एक्शन भी लिया जाएगा। Uday India के डिजिटल बुलेटिन में आज बस इतना ही। देश और दुनिया की खबरों के लिए देखते रहिए हमारा चैनल Uday India. जय हिंद।